हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे चैनल ज्योतिष ज्ञान में, जिसमें हम लाए हैं ज्योतिष से जुड़े एक बहुत ही खास और वैल्यूएबल टॉपिक को, जिसमें हम डिस्कस करेंगे कि जन्म कुंडली में किस राशि में कौन सा ग्रह उच्च और नीच का हो जाता है और ऐसे में उसका हमारी कुंडली पे, हमारी लाइफ पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो शुरू करते हैं आज का हमारा ज्योतिष ज्ञान। पर इससे पहले प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और अगर आप चाहते हैं कि हमारी हर नई वीडियो अपलोड होते ही आपको नोटिफिकेशन मिले तो बेल आइकन को भी ऑन कर दीजिए। दोस्तों, अक्सर एस्ट्रोलॉजर से अपनी कुंडली का विश्लेषण कराते हुए हमने कुंडली में उच्च और नीच के ग्रहों के बारे में तो ज़रूर सुना होगा, पर कभी-कभी ज्योतिष विद्या से अनअवेयर लोग उच्च नीच के ग्रहों की डेफिनेशन को समझ नहीं पाते हैं। जनरली लोगों को लगता है कि कोई ग्रह कुंडली में अगर ऊपर बैठा हो तो वो उच्च का हो जाता है और नीचे बैठा हो तो वो नीच का हो जाता है। तो आज हम आपको बताएंगे कि किस राशि में कौन सा ग्रह उच्च का और नीच का होता है और कैसे वो हमें अच्छे और बुरे रिजल्ट देता है। दोस्तों, कुंडली में कोई ग्रह किसी भी हाउस में जब अपनी उच्च की राशि में बैठ जाए तो वो हमें अच्छा रिजल्ट देने के लिए बाध्य हो जाता है, चाहे वो ग्रह बुरा ही क्यों ना हो, लेकिन जब वो कुंडली के किसी हाउस में Exalted मोड में प्लेस्ड हो जाए, उच्च की स्थिति लेके बैठ जाए, तो वह हमें अच्छा रिजल्ट देने को बाध्य हो जाएगा। वो हंड्रेड परसेंट हमें अच्छा रिजल्ट देगा। मान लीजिए अगर एक इंसान मंदिर में चला जाए तो चाहे उस इंसान में लाख बुराई ही क्यों ना हो, वो कितना भी बुरा हो, पर वो मंदिर जैसी पवित्र और ऊंची जगह पे जाके कभी भी कुछ बुरा नहीं कर सकता है। ये कह लीजिए क्योंकि वह जिस स्थिति में होता है, जिस एटमॉस्फेयर में वो होता है, वो वहाँ अच्छा करने के लिए बाध्य हो जाता है। उच्च ग्रह से मतलब ये होता है that the planet is bounded to give good results to you. वो ग्रह अपनी उच्च की पोजीशन में हमें अच्छा रिजल्ट देगा ही देगा। दोस्तों, कुंडली में उच्च नीच के ग्रहों को समझने के लिए हम स्क्रीन पर बने हुए कुंडली चार्ट पर नज़र डालते हैं। तो जन्म कुंडली के बारह घर में बारह राशियाँ स्थित होती हैं। ये जो स्क्रीन पर चार्ट दिखाया गया है उसमें हमने बारह घरों में बारह राशियों को प्लेस्ड करके किस नंबर की राशि में कौन सा ग्रह उच्च का होता है उसको मेंशन किया है, ताकि आप इस टॉपिक को ईजिली समझ पाएँ। दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, कुंडली में फर्स्ट नंबर की जो राशि यानी मेष राशि में सूर्यदेव प्लेस्ड हैं। तो ये क्लियर है कि एक नंबर की राशि में सूर्य बैठ जाए तो ये वहाँ उच्च के माने जाते हैं। तो हमेशा इस चीज़ को ध्यान रखना ज़रूरी है कि कुंडली के किसी भी घर में अगर एक नंबर लिखा होगा और वहाँ सूर्यदेव बैठे होंगे तो ये उच्च के माने जाएंगे और ऐसे में सूर्य मेष राशि यानी एक नंबर की राशि में अच्छे रिजल्ट देंगे, नॉर्मल से अच्छा प्रभाव हमारी कुंडली पर डालेंगे। दो नंबर की राशि वृषभ राशि में मून यानी कि चंद्रमा उच्च के माने जाते हैं, पर इसके साथ ही राहु देव को भी इस राशि में उच्च का माना जाता है।
दोस्तों, राहुदेव तीन नंबर की राशि मिथुन में भी उच्च के हो जाते हैं। तो ज्योतिष विज्ञान में ये कंट्रोवर्सी चलती आ रही है कि राहुदेव दो और तीन दोनों नंबर की राशि में उच्च के होते हैं, क्योंकि राहुदेव दोनों राशि के स्वामी ग्रह शुक्र और बुध के अच्छे मित्र होते हैं, तो यहाँ ये हमें उच्च के होके अच्छा रिजल्ट देने को बाध्य हो जाते हैं। वहीं चार नंबर यानी कि कर्क में बृहस्पति देव उच्च के माने जाते हैं। पाँच नंबर में कोई भी ग्रह उच्च का या नीच का नहीं होता है। दोस्तों, छह नंबर यानी कन्या राशि जो कि बुध देव की मूल त्रिकोण राशि होती है, उसमें स्वयं बुध देव उच्च के माने जाते हैं। और बुध एक ऐसा ग्रह है जो अपनी मूल त्रिकोण राशि में उच्च का होता है और कोई भी ग्रह अपनी राशि में उच्च का नहीं होता है। और बुध यहाँ अच्छे रिजल्ट देते हैं। दोस्तों, सात नंबर की राशि मतलब तुला राशि में शनिदेव उच्च के माने जाते हैं। तो वही कुंडली में राहु और केतु ये दोनों प्लेनेट हमेशा एक दूसरे के आमने सामने चलते हैं और 180 डिग्री से रोटेट करते हैं। आप कोई भी कुंडली उठा के देख लीजिए, किसी भी कुंडली में अगर राहु केतु की प्लेसमेंट को हम देखेंगे तो वो हमेशा एक दूसरे के अपोजिट चलते हैं, ये दोनों इक्वल डिग्री पे चलते हैं। तो जैसे राहु देव को दो नंबर और तीन नंबर की राशि में उच्च का माना जाता है, वहीं केतु को आठ नंबर यानी वृश्चिक और नौ नंबर की राशि मतलब धनु राशि में उच्च का माना जाता है। दोस्तों, मंगलदेव दस नंबर यानी कैप्रिकॉर्न में उच्च के होते हैं, जो शनिदेव की साधारण राशि होती है। तो इस तरह से मंगलदेव शनिदेव यानी कि अपने अति शत्रु की राशि में आके उच्च के हो जाते हैं और हमें अच्छा रिजल्ट देते हैं। ग्यारह नंबर राशि में कोई भी ग्रह उच्च का नहीं होता है और बारह नंबर राशि यानी मीन राशि में शुक्र उच्च के माने जाते हैं और उच्च के होके हमें यहाँ अच्छा रिजल्ट देने को बाध्य हो जाते हैं। दोस्तों, इस तरह से हम कुंडली चार्ट की हेल्प से कुंडली में एक से बारह राशियों में उच्च और नीच के ग्रहों को अच्छे से समझ सकते हैं, क्योंकि कई बार इस तरह ग्रहों की प्लेसमेंट को हम लिस्ट के थ्रू अच्छे से नहीं समझ पाते हैं। तो हमने इस मेथड से यहाँ चीज़ों को क्लियर करने की कोशिश करते हुए चार्ट पे इस चीज़ों को मेंशन किया है। तो ये तो हमने बात की कुंडली में उच्च के ग्रहों की। अब हम बात करेंगे नीच के ग्रहों की, यानी कि कौन सी राशि में कौन सा ग्रह नीच का होके हमें बुरे रिजल्ट देता है। दोस्तों, कुंडली में नीच के ग्रहों को समझने का तरीका भी सबसे आसान है। जिस राशि में जो ग्रह उच्च का होता है वो ग्रह अपनी उस राशि से ठीक सातवीं राशि में नीच का हो जाता है। जिस तरह यहाँ सूर्य मेष राशि में उच्च के हैं, पर मेष राशि से सातवीं राशि मतलब कि तुला राशि में ये नीच के हो जाएंगे और तुला राशि में सूर्य हमेशा पूरी तरह से हमें पूरा रिजल्ट देंगे, वो हमें अच्छा रिजल्ट नहीं देंगे। इसी तरह से चंद्रमा दो नंबर की राशि में उच्च के हैं तो दो नंबर से सातवीं राशि हुई वृश्चिक राशि, जिसमें चंद्रमा नीच के हो जाएंगे। तो इस चीज़ को थोड़ा और क्लियर करते हुए हम इसी कुंडली में ग्रहों को चेंज ना करके अगर कुंडली के फर्स्ट हाउस में सात नंबर की राशि को लिखकर उसी सीरीज में बारह घर में इन सब राशियों को लिखें तो जो कुंडली चार्ट हमारे सामने आएगा तो हमें हमें ये सारे ग्रह अपनी नीच की राशि में दिखाई देंगे।
तो इस तरह से इस इजी फार्मूले से हम अपनी कुंडली में उच्च और नीच के ग्रहों की प्लेसमेंट को समझ सकते हैं। दोस्तों, ज्योतिष विद्या समझने की बात है, ये कैलकुलेशंस और रीडिंग का सब्जेक्ट है, ये बिल्कुल साइंटिफिक है। अगर हम ज्योतिष विज्ञान के इस कॉन्सेप्ट को समझकर लॉजिकली कुंडली का एनालिसिस करें तो हम अपनी कुंडली में ग्रहों के अच्छे और बुरे रिजल्ट को समझ सकते हैं। हमारी लाइफ में किसी भी बुरे रिजल्ट और बुरी सिचुएशन से बच सकते हैं, क्योंकि कुंडली की ग्रह दशा हमें बता देती है कि इस दशा में हमें ऐसा रिजल्ट मिलेगा, तो हम अपनी लाइफ में वैसे ही चेंज ला सकेंगे। दोस्तों, बात सोचने और समझने की है, हमसे ज़्यादा वेलविशर हमारा कोई नहीं हो सकता। इसलिए जन्म कुंडली की बेसिक नॉलेज को लेके हम अपनी कुंडली के बुरे ग्रह के प्रभाव को समझ के अपनी ज़िंदगी में बदलाव ला सकते हैं। तो आज हमने कुंडली में उच्च और नीच के ग्रहों के बारे में समझा कि कैसे कोई ग्रह अपनी उच्च नीच की अवस्था में हमें अच्छा और बुरा रिजल्ट देता है। अगर कोई ग्रह नीच का होगा तो वो जिस चीज़ को रिप्रेजेंट करता है उन सब चीज़ों को लेके बुरे रिजल्ट हमको देगा। कुंडली में जिस घर में जिस भाव में नीच का होके वो बैठा होगा तो उस घर से रिलेटेड चीज़ों पर वो बुरा इफेक्ट डालेगा और उसी हिसाब से हमें बुरे रिजल्ट देगा। तो उम्मीद है आपको आज का हमारा ये ज्योतिष ज्ञान पसंद आया होगा। सो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं ज्योतिष से जुड़े एक नए टॉपिक, एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।